नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। खंड शिक्षा अधिकारी का जो बैच हमारा चल रहा है उस बैच में पांचवा टेस्ट आयोजित किया गया। करंट अफेयर का ये टेस्ट था। करंट अफेयर के क्रम में देखें तो ये दूसरा टेस्ट था। मई जून जुलाई दो हज़ार बाईस के प्रश्न इसमें पूछे गए थे, जिससे कि आपका रिवीजन हो जाए, तैयार हो जाए। और इसमें एक सौ बीस जो प्रश्न थे, हर एक प्रश्न दो पॉइंट पाँच मार्क्स का था और निगेटिव मार्किंग के साथ ये टेस्ट हुआ है। अगर आपने एक क्वेश्चन गलत किया तो zero point eight three three marks आपके कट किए गए, सही किया तो दो पॉइंट पाँच मार्क्स आपको मिलने थे। इसको जारी करने का उद्देश्य ये होता है कि इसको देख के आप आसानी से सीख सकें कि कितने प्रश्न करने पर, कितने निगेटिव करने पर कितना स्कोर आता है, उसका क्या इफेक्ट पड़ता है, निगेटिव मार्किंग में कैसे मैनेज करें अपने पेपर को, जिससे कि आप आसानी से अच्छा स्कोर करके इस एग्जाम को पास कर सकें। क्योंकि कमीशन भी आपसे इसी पैटर्न पे और इसी रैंकिंग के साथ आपका सिलेक्शन करता है। शुरू के जो कैंडिडेट होते हैं उन्हीं को सेलेक्ट किया जाता है और उन्हीं को शॉर्ट लिस्टेड किया जाता है। तो आप शुरू से ऐसे प्रैक्टिस करें, ऐसा माहौल आपको मिले, यही उद्देश्य है इसका। पहली रैंक मिली है जो लिखा हुआ है एस के गुप्ता, ये एक्चुअली ईमेल आईडी किसी तरीके से किसी कारण से शो कर रही है। इनका नाम है सुभी गुप्ता। तो सुभी गुप्ता को मैं बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ। सुभी ने इस टेस्ट में टॉप किया है, इनकी रैंक फर्स्ट आई है। यहाँ पे attempted question, correct question, incorrect question और मार्क्स हो रहे हैं। One one four one fourteen इन्होंने अटेम्प्ट किया है एक सौ बीस में, एक सौ पाँच इनके करेक्ट हैं, नौ इनका इनकरेक्ट हुआ है और दो सौ पचपन मार्क्स इनके आए हैं। टोटल मार्क्स जो थे वो तीन सौ थे, क्योंकि एक सौ बीस क्वेश्चन और एक क्वेश्चन दो पॉइंट पाँच मार्क्स का। तो फर्स्ट रैंक इनकी है। सेकंड रैंक पे महेश कुमार साहू हैं, एक सौ अट्ठारह इन्होंने अटेम्प्ट किया है, इनसे ज़्यादा किया है, लेकिन इनकरेक्ट देखिए इनके सेवनटीन हो गए, केवल एक सौ एक सही है, तो दो सौ अड़तीस मार्क्स इनके आए। देखिए होता यह है कि जितना कम आप इनकरेक्ट करेंगे उतना आपका फायदा होता है निगेटिव मार्किंग के पेपर में, क्योंकि जो गलत होते हैं वो खुद तो गलत होते ही हैं। वन थर्ड निगेटिव मार्किंग का मतलब होता है कि तीन क्वेश्चन अगर आपने रॉन्ग कर दिए तो एक राइट क्वेश्चन के बराबर मार्क्स वो खा जाता है। तो ऐसी स्थिति में आपको कम से कम गलतियां करनी होती हैं और इसका एक ही उपाय है प्रैक्टिस करना। पढ़िए, क्लास देखिए, रिवीजन करिए, टेस्ट दीजिए, प्रैक्टिस करिए और जो कमियां रह जाए उनको दूर करिए। तीसरे रैंक पे हैं सुरेंद्र प्रताप सिंह, एक सौ चौदह इन्होंने अटेम्प्ट किया है। अटेम्प्ट देखिए इन्होंने सुभी के बराबर ही किया है, लेकिन इनके गलत चौदह हो गए हैं, तो मार्क्स इनके देखिए दो सौ अड़तीस आए, सेकंड रैंक के इक्वल है। तो सेकंड रैंक पे दो लोग हैं। सेकंड रैंक पे अगर देखा जाए तो महेश कुमार साहू और ये सुरेंद्र प्रताप सिंह है। लेकिन यहाँ पर देखिए ये जो कंप्यूटर है ये जब रैंकिंग करता है तो हर एक चीज को देखता है, तो इनकरेक्ट इनके ज्यादा है, तो इस कारण से ऐसा शो हो रहा है। तो सेकंड रैंक दोनों लोगों की है। अगली रैंक है अब्दुल की, आप इसको चौथी रैंक भी कह सकते हैं, तीसरी भी कह सकते हैं, खैर इसी लिस्ट से हम चलें तो एक सौ पंद्रह अब्दुल ने अटेम्प्ट किए हैं, हंड्रेड इनके सही हुए हैं और ये देखिए पंद्रह इनके इनकरेक्ट है और दो सौ अड़तीस मार्क्स इनका भी है, तो इनको भी हम सेकंड रैंक ही कहेंगे। यहाँ पर देखिए मार्क्स के हिसाब से देखें तो सेकंड रैंकर है ये सारे लोग, ये तीन के तीनों लोग सेकंड रैंकर हैं। अगला है विकास तिवारी, फिफ्थ नंबर पे इनका नाम है, लेकिन ये थर्ड रैंक हो जाएगी आपकी। विकास तिवारी ने एक सौ बीस में एक सौ बीस अटेम्प्ट कर दिए और जो इनका करेक्ट क्वेश्चन है वो पचानवे है, पच्चीस इनके रॉन्ग हो गए, करेक्ट इनके कम हुए हैं, इनकरेक्ट ज़्यादा हो गए, अटेम्प्ट ज़्यादा किया तो उसका नुकसान इनको झेलना पड़ा, दो सौ सत्रह मार्क्स इनके आए हैं, तीसरी रैंक पर ये है। और चौथी रैंक अगर इस हिसाब से हम देखें तो अखिलेश सिंह की है, एक सौ आठ इन्होंने अटेम्प्ट किया है और नब्बे क्वेश्चन इनके करेक्ट हैं, अठारह क्वेश्चन इनके इनकरेक्ट हैं और दो सौ दस, दो सौ दस इनके मार्क्स आए हैं। तो ये सारे लोगों ने अच्छा परफॉर्म किया है और इसमें अभी विकास तिवारी ने सारा अटेम्प्ट करके अपना जो निगेटिव मार्किंग जो कराई है उस कारण से इनके मार्क्स कम हुए हैं, नहीं तो इनको इन्होंने आ, सही क्वेश्चन भी अच्छे किए हैं, पचानवे क्वेश्चन सही हैं, लेकिन पच्चीस गलत हो गए तो आठ क्वेश्चन का मार्क्स सीधा सीधा आठ त्रिक चौबीस, तो ये कम हो जाएगा, इसी कारण से इनके मार्क्स कम हुए हैं। पांचवी रैंक, वैसे सातवीं, फिर ऐसे देखी जाए तो पांचवी रैंक है रमा सिंह की, एक सौ तीन क्वेश्चन इन्होंने अटेम्प्ट किए हैं, सत्तासी इनके करेक्ट हैं, सोलह इनके इनकरेक्ट हैं और दो सौ चार मार्क्स इनके आए हैं। और छठी रैंक पे आती हैं सारिका मौर्य। तो ये लोग बड़ा बढ़िया मेहनत कर रहे हैं, ये सारे लोग, ये जितने टॉप टेन टॉप फिफ्टीन में आ रहे हैं, ये अनवरत प्रयास कर रहे हैं, ये बहुत बढ़िया चीज़ है। सारिका मौर्य एक सौ दस इन्होंने अटेम्प्ट किए, अट्ठासी इनके राइट हुए, बाईस इनके रॉन्ग हुए या इनकरेक्ट हुए और दो सौ दो मार्क्स इनके आए हैं। ज्ञानेंद्र प्रताप सिंह सातवीं रैंक ऐसे आ जाएगी इनकी। ज्ञानेंद्र प्रताप सिंह के एक सौ बारह मार्क्स हैं और इन्होंने सॉरी एक सौ बारह मार्क्स नहीं एक सौ बारह अटेम्प्ट किए हैं, पचासी इनके राइट हैं और सत्ताईस इनके। देखिए ये कम करिए ज्ञानेंद्र, इसको कम करिए आप ज्ञानेंद्र, आपको इसी पे वर्क करना है। बार बार मैं इसीलिए इस पे फोकस कर रहा हूं कि विकास को भी इसी पे वर्क करना है, ज्ञानेंद्र को भी इसी पे करना है। जो गलत ज्यादा हो रहे हैं इनको कम करना है। और एक सौ नब्बे मार्क्स इनके आए हैं। संजय कुमार यादव आठवीं रैंक है इनकी, एक सौ अठासी मार्क्स इनके आए हैं। अब इन्होंने एक सौ दस अटेम्प्ट किए, चौरासी जो हैं इनके राइट हुए और छब्बीस इनके क्या हो गए, रॉन्ग हो गए। तो छब्बीस ये भी बहुत ज्यादा, जिनके भी रॉन्ग क्वेश्चन बीस क्रॉस कर रहे हैं वो सब लोग सतर्क हो जाएं, इसको बीस के अंदर लाइए और सौ के ऊपर जब आप कर रहे हैं तब बीस के अंदर लेके आइए। अगर आप सौ के अंदर कर रहे हैं तब तो और कम आपको करना है इनकरेक्ट क्वेश्चन की संख्या। पूनम सिंह नाइन्थ इनकी रैंक है और एक सौ सात इन्होंने अटेम्प्ट किया है, तिरासी इसमें राइट है, चौबीस इनके रॉन्ग हैं, ज़्यादा रॉन्ग हो गए हैं और इनकी एक सौ अठासी रैंक है, मार्क्स हैं। और रैंक इनकी देखी जाए तो ये आठवीं ही आएगी, इन दोनों लोगों की रैंक आठवीं आएगी क्योंकि इन दोनों लोगों के मार्क्स एक सौ अठासी ही है। नौवीं रैंक हम देखेंगे तो ये नौवीं रैंक पर आएंगे अमित कुमार राय, एक सौ चार अटेम्प्ट, बयासी करेक्ट हुए हैं और बाईस इनकरेक्ट हो गए और मार्क्स आए एक सौ सत्तासी। और देखिए कार्तिकेय वाजपेयी के भी मार्क्स एक सौ सत्तासी है। कार्तिकेय वाजपेयी ने बड़े सावधानी से देखिए बानवे क्वेश्चन ही अटेम्प्ट किए हैं, उन्यासी इसमें सही हो गए हैं और तेरह क्वेश्चन जो इन्होंने रॉन्ग किए हैं वो बहुत ज़्यादा नहीं है। मैं इसको अच्छी परफॉर्मेंस मान रहा हूँ। गलत कम करना है आपको, जितना कम गलत करेंगे उतना ही ज़्यादा एक्यूरेसी पे ध्यान देना है, जितना ज़्यादा एक्यूरेसी रहेगी उतना आसान होगा आपका सिलेक्शन। तो इन दोनों लोगों की रैंक जो है वो नाइन्थ है। रीता एक सौ पाँच इन्होंने अटेम्प्ट किए, एक सौ पाँच, बयासी इनके राइट, तेईस रॉन्ग, एक सौ छियासी मार्क्स है। कम करिए रीता, इसको बिल्कुल कम करिए आप, तेईस ये ज़्यादा हो रहा है, सब इसको घटा के पंद्रह के आसपास लाइए, बीस के अंदर तो हर हाल में लेके आइए। फिर आप लोग प्रैक्टिस करेंगे ना, जब आपके पच्चीस तीस टेस्ट होंगे ना, इस कोर्स में टेस्ट बहुत होने हैं, तो टेस्ट जब आपके पच्चीस तीस पहुंचेंगे तो आप लोग इतनी कम गलतियां करने लगेंगे और ऐसा ही एक पेपर आपको एग्जामिनेशन हॉल में मिलेगा, सही हो जाएगा सब। बस अपने पे भरोसा रखिए, दिन रात जब भी सोचिए तो अपने एग्जाम के बारे में सोचिए, मेहनत करते रहिए। और ये रही इनकी दसवीं रैंक रीता की। और इलेवेंथ रैंक पे हैं कुमारी लक्ष्मी, एक सौ दो क्वेश्चन इन्होंने अटेम्प्ट किए और कुमारी लक्ष्मी के एक सौ दो में से अस्सी क्वेश्चन सही हुए हैं, बाईस कम करिए, ये रॉन्ग कम करिए लक्ष्मी, और एक सौ बयासी मार्क्स हैं। और ट्वेल्थ रैंक है गौरव कुमार की, एक सौ इक्यासी मार्क्स हैं, एक सौ इक्यावन, एक सौ ग्यारह इन्होंने क्या किया है, अटेम्प्ट किया है, बयासी राइट हुए हैं, उनतीस रॉन्ग, अभी तक का सबसे ज्यादा रॉन्ग। गौरव इसको कम करें आप। दिलसाद थर्टीन रैंक पे हैं, एक सौ छिहत्तर मार्क्स इनके आए हैं, एक सौ नौ अटेम्प्ट किया है, अस्सी अस्सी इनके करेक्ट हुए हैं और उनतीस इनके इनकरेक्ट हो गए हैं। इनकरेक्ट बहुत ज़्यादा आप लोग कर रहे हैं, इसको घटाइए, कोशिश करिए, एक्यूरेसी बढ़ाइए। सत्येंद्र सिंह एक सौ बहत्तर मार्क्स हैं, किया है इन्होंने नब्बे अटेम्प्ट, चौहत्तर इनके करेक्ट हैं, सोलह इनकरेक्ट हैं, ठीक है, तो ये चौदह रैंक पर हैं। और उसके बाद में हम आगे बढ़ें तो देखिए चिंकी दहिया पंद्रह इनकी रैंक है, अट्ठानवे attempt, पचहत्तर correct, तेईस incorrect, एक सौ अड़सठ मार्क्स।
तो तेईस ये ज़्यादा हो रहा है, इसको कम करिए। जिनके भी रॉन्ग क्वेश्चन सोलह सत बीस से ऊपर वाले अभी सतर्क हो जाए। फिर धीरे धीरे मैं इसको और कम कराना चाहूँगा, लेकिन बाद में। फिर आगे देखिए, ये सोलहवीं रैंक पे दो लोग आ जाएंगे आपके, एक आशुतोष हैं और दूसरे आपके ये हो जाएंगे आशुतोष के बाद में शैलेश, है ना। आशुतोष और शैलेश ये दो दो लोग इस रैंक पे हैं। और आशुतोष ने देखिए अटेम्प्ट ज़्यादा किए हैं, वन वन एट है ना, वन एटीन, और इनके वन जीरो सिक्स, इन्होंने अटेम्प्ट कम किए हैं। लेकिन आशुतोष के रॉन्ग फोर्टी क्वेश्चन हो गए हैं। आशुतोष बहुत ज़्यादा रॉन्ग हो रहा है, बहुत ज़्यादा रॉन्ग हो रहा है, इसको बिल्कुल कम करिए आप। और वन सिक्सटी टू मार्क्स इनके आए हैं, ठीक है। और इनके शैलेश के क्योंकि रॉन्ग थोड़े से कम हुए हैं तब इनके भी वन सिक्सटी टू मार्क्स आ गए। और जो इसमें मार्क्स आ रहे हैं ये आप मान के चलिए कि जिनके भी सिक्सटी परसेंट मार्क्स आ जा रहे हैं, सेवेंटी परसेंट तक जिनके आ रहे हैं उनका बहुत बढ़िया मार्क्स है, और इससे कम आ रहा है तो उनको मेहनत करने की जरूरत है। उपासना सिंह सेवनटीन्थ इनकी रैंक है, सत्रहवीं, अट्ठासी क्वेश्चन अटेम्प्ट किए, सेवेंटी इनके करेक्ट हुए, अठारह इनके जो है इनकरेक्ट है। ठीक ठाक है, अच्छा है, थोड़े से और कम इनकरेक्ट होने चाहिए। और एक सौ साठ मार्क्स इनके आए हैं। तो उपासना, इसको आप थोड़ा सा और एक्यूरेसी बढ़ाने की कोशिश करिए। अट्ठारहवीं रैंक पर है नितेश, नाइन्टी किया, सेवेंटी सही, ट्वेंटी गलत, एक सौ अट्ठावन, बड़ा बढ़िया है। Nine zero seven zero two zero, थोड़ा सा कम करिए नितेश, आपने नाइन्टी अटेम्प्ट किया है तो पंद्रह से ज़्यादा इसमें रॉन्ग नहीं होना चाहिए, ठीक है। और नाइनटीन्थ रैंक पर आपके आ जाएंगे आशुतोष सिंह, तिरासी मार्क्स इनके क्वेश्चन इनके अटेम्प्टेड हैं और सिक्सटी फाइव ये करेक्ट हैं, अठारह जो है ये इनकरेक्ट है और एक सौ अड़तालीस जो है इनके मार्क्स हैं। और बीस रैंक पर है सीमा, बीस रैंक पर ये सीमा है, छियानवे इनके क्वेश्चन अटेम्प्टेड हैं, सड़सठ इनके करेक्ट हैं, उनतीस सीमा इसको कम करिए, उनतीस ये ज़्यादा हो रहा है, और एक सौ तैंतालीस इनके जो मार्क्स आए हैं। आगे और लोगों ने अटेम्प्ट किया है और ये लिस्ट जारी कर दी जाएगी और इन इस लिस्ट को आप उसमें देख पाएंगे अपने ग्रुप में। और इन सारी चीज़ों का बस मकसद एक ही है कि आप दूसरों से भी सीख सकें, क्योंकि कोई परफेक्ट नहीं होता है। कुछ आपको आता है, कुछ किसी को आता है, कुछ मुझे आता है, कुछ बगल वाले को आता है। तो एक दूसरे के आइडियाज़, ग्रुप बनाने का क्या मकसद है? हम लोगों जो ग्रुप में कोशिश करते हैं तो ग्रुप बनाने का यही सब मकसद होता है कि हम जो कोशिशें कर रहे हैं उससे बेहतर कौन कर रहा है और उससे कमतर कौन कर रहा है, तो हम अपनी को एनालाइज कर पाते हैं, एनालिसिस हम कर पाते हैं, जिससे कि हम सुधार कर पाते हैं। तो अगर आप भी इसमें जुड़ना चाहते हैं, ये टेस्ट देना चाहते हैं, तो आपका भी स्वागत है। Thank you, thank you so much.